तो क्या है आज का टॉपिक, जैसे आपको टॉप पे दिख रहा होगा, that is study के टाइम पे ये मिस्टेक्स आपको नहीं करना चाहिए। तो ये मिस्टेक्स अगर आप कर रहे हो तो आज से ही रोक देना इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। सबसे पहला चीज क्या है, नॉट नोइंग योर गोल्स। बच्चे हमेशा एक चीज, बच्चे गलती क्या करते हैं कि उनका जो गोल्स होता है उनको पता ही नहीं होता। अब गोल्स डिपेंड करता है कि आप कौन हो। अब जैसे समझ लो कि आप एक दसवीं के स्टूडेंट हो तो आपका गोल क्या होगा फिलहाल में, जो प्रेजेंट गोल होगा वो आपके लिए ये होगा कि आप टेंथ में लगभग 90 परसेंट से ज्यादा मार्क्स निकालो, और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आप टॉप कैटेगरीज में आ जाओगे, मतलब टॉप स्टूडेंट्स में आ जाओगे। मतलब मैं हमेशा ये आपको मैं बोलता हूं सोचने के लिए, देखो बच्चे साठ होते हैं एक क्लास में, अगर आप देखोगे बच्चे साठ होते हैं, लेकिन टॉपर जो होते हैं ना, अगर मैं मान लो टॉप टेन की बात करूं तो सिर्फ दस बच्चे टॉपर है, बाकी जो पचास बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं बिलो एटी, बिलो एटी फाइव या फिर बिलो सेवेंटी सिक्सटी होंगे। तो ऐसा क्यों होता है, हर बच्चे का मार्क्स क्यों एटी फाइव नाइनटी नहीं आता? तो बच्चे गलतियां करते हैं। क्या गलती करते हैं, उसमें से पहला गलती यही है कि वो अपना गोल्स नहीं बनाते। कि यार मान लो आप दसवीं के बच्चे तो आपने नाइंटी परसेंट का गोल ही नहीं बनाया, आप सपना देख ही नहीं रहे उस नब्बे परसेंट का, आप सपना देख रहे हो कि मैं पास हो जाऊं, आप सपना देख रहे हो मुझे साठ सत्तर आ गए बस हो गया, जितना होगा उतना करूंगा, गोल बना ही नहीं रहे हो, आप एक टारगेट सेट ही नहीं कर रहे हो। जैसे मान लो आप सुबह उठते हो तो सुबह उठने के बाद आपको पता ही नहीं कि मुझे करना क्या है, आप वही करोगे, ब्रश करोगे, नहाओगे, खाना खाओगे, नाश्ता करोगे, टीवी देखने बैठोगे। अगर आपको पता है कि मुझे क्या करना है तो आप उस वक्त से ही, उठने के बाद से ही आप उस काम में लग जाओगे और उस काम को सफल बनाने की कोशिश करोगे। इसीलिए हमें हमेशा से कहा जाता है, और मैं भी आप लोगों को बार बार कहता हूं कि हमेशा एक दिन का चर्या, जिसको हम लोग टाइम टेबल बोलते हैं, वो टाइम टेबल फॉलो करना सीखो, स्ट्रैटेजी बना के चलो अपने लाइफ में हर एक चीज का, तभी आप कामयाब बनोगे। और नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं आप वही एवरेज पर्सन बन के ही रह जाओगे अपने पूरे जिंदगी में। तो आप नहीं बनना चाहते एवरेज पर्सन, लाइफ में कुछ कमाल करना चाहते हो, टॉप फाइव टॉप टेन परसेंट लोगों के बीच में रहना चाहते हो, तो आपको बड़ा काम करना पड़ेगा। उसके लिए आपको गोल बनाना पड़ेगा, चाहे आप कोई भी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट क्यों ना हो या फिर आप कोई ग्रेजुएट पर्सन क्यों ना हो, आपको गोल बनाना पड़ेगा और उसके पीछे मेहनत करनी पड़ेगी। समझ में आया? नंबर टू पॉइंट क्या है? Number two point, depends totally on teachers. क्या होता है, कुछ बच्चे ऐसे हो जाते हैं जो अपना पूरा का पूरा भार जो है वो टीचर्स के ऊपर डाल देते हैं। वो सोचते हैं कि जो टीचर्स हमें पढ़ा लें, टीचर्स हमारे लिए मेहनत कर रहे हैं। अरे बच्चा, टीचर आपका एग्जाम लिखने नहीं जाएगा, आपको खुद को ही जाना पड़ेगा एग्जाम लिखने। मान लो आप दसवीं के बोर्ड में हो, बारहवीं के बोर्ड में हो, तो क्या टीचर आपके आपका बोर्ड पेपर लिखेगा? नहीं ना, टीचर का काम है पढ़ाना। टीचर अपना पढ़ाएगा, पूरा एनर्जी डाल देगा, लेक्चर वीडियोस बनाएगा आपके लिए, आपको लेक्चर बाय लेक्चर चीजें प्रोवाइड करेगा। ऑफलाइन में आप जा रहे हो वहां पे आपको चीजें मिल रही है, नोट्स एक टाइम पे प्रोवाइड कर देगा। वो अपने एंड से इतना ही कर सकता है, चीजों को समझा सकता है, लेकिन उस चीज को समझना, उस चीज को प्रैक्टिस करना, रिवाइज करना, लर्न करके जाना, वो आपका काम है। अगर आप नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं यार कुछ होने नहीं वाला आपके लाइफ में। तो अगर आप चाहते हो कि यार अच्छा करूं मैं अपने लाइफ में, अच्छे परसेंटेज निकालो, अपने लाइफ में ग्रो करूं, तो आपको सिर्फ किसी टीचर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा, आपको अपने खुद के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। खुद के ऊपर कैसे डिपेंड करोगे? अब जैसे कोई टीचर है, जैसे मान लो मैं हूं, अब JR ट्यूटोरियल्स पे आप जानते हो कि हमने पूरा सिलेबस सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का पढ़ा के रख दिया हुआ है, तो हमने अपना काम कर दिया।
मैंने अपना काम कर दिया कि यार मैंने अपने तरफ से पूरा lecture by lecture videos provide कर दिया, लेकिन आप उसको देख ही नहीं रहे हो, ठीक है, तो क्या आपको मार्क्स मिलेंगे? आप उसको देखने के बिना आप पढ़ ही नहीं रहे हो तो कैसे काम करेगा, ठीक है। तो आपको वो चीज समझना पड़ेगा कि आपको चीजें, जो चीज मिली है उसको आप लो, उसको पकड़ो और उसको चीज को रिवाइज करो, प्रैक्टिस करो, लर्न करो, कॉन्सेप्ट समझो और फिर जाके आप आगे उसको डिलीवर करो। तो सिर्फ टीचर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना, आपको खुद का भी मेहनत करना है, खुद नहीं करोगे तो कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। समझ में आ गया? कितना भी कोई बंदा टैलेंटेड क्यों ना हो, जैसे कहावत है ना, कोई बच्चा अगर बचपन से ही बहुत टैलेंटेड है, मान लो बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता है, लेकिन वो क्रिकेट खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है, जब उसका सिलेक्शन का टाइम आया तो उसने प्रैक्टिस नहीं किया, मान लो सिलेक्शन का टाइम आया, उसको पता है कि मैं बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता हूं, ओवर कॉन्फिडेंस आ गया, उसने प्रैक्टिस नहीं किया मान लो, और सीधा चला गया वो एग्जाम देने, यानी प्रैक्टिस जो मेन सिलेक्शन का टाइम है उस टाइम पे, और उसने उस मेन इंपॉर्टेंट मैच में अच्छा परफॉर्म नहीं किया, तो उसका सिलेक्शन होगा क्या? नहीं होगा यार। तो यानी कि हमेशा कंसिस्टेंसी जो है वो जीतता है। अगर आप कितने भी बॉर्न टैलेंटेड क्यों ना हो, अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो उस चीज को, तो वो चीज आपको कहीं ना कहीं एक टाइम पे फेल करवा देगा। नेचुरल टैलेंट हमेशा काम नहीं आता है, जो इंसान हार्डवर्क करता है, डेली मेहनत करता है, डेली कंसिस्टेंसी का फॉलो कर रहा है, वही इंसान आगे बढ़ता है, याद रखना।